नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के प्रगति मैदान टनल में बाइक सवार चार बदमाशों ने 24 जून की सुबह एक डिलीवरी एजेंट से गन पॉइंट पर दो लाख रुपए लूट लिए थे। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने सोमवार देर रात दो संदिग्धों को पकड़ लिया। अन्य आरोपियों की पहचान कर उनके घर छापेमारी की जा रही है। इसकी जानकारी special CP law and order Sagarpreet Hooda ने दी। इस बीच दिल्ली पुलिस ने आधी रात को पेट्रोलिंग की। तीन दिन पहले हुई लूट का वीडियो सोमवार को सामने आया था। वीडियो में देखा जा सकता है कि दो बाइक सवार चार बदमाश एक कार का पीछा कर टनल में बीच सड़क उसे रोकते हैं। फिर एक बदमाश गन निकालकर कार के सामने खड़ा हो जाता है। बाकी के उसके तीन अन्य साथी कार के दोनों तरफ का गेट खोलते हैं और कैश भरा बैग लेकर फरार हो जाते हैं। पुलिस ने बताया कि यह टनल लगभग डेढ़ किलोमीटर लंबी है। सोलह सिक्योरिटी गार्ड टनल की सुरक्षा करते हैं। ये टनल नई दिल्ली को सराय काले खां और नोएडा से जोड़ती है। घटना के वक्त टनल की एंट्री और एग्जिट पर दो सिक्योरिटी गार्ड तैनात थे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इस घटना को लेकर उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना से इस्तीफा मांगा है। केजरीवाल ने ट्वीट कर लिखा, एलजी को इस्तीफा देना चाहिए। किसी ऐसे व्यक्ति को उपराज्यपाल बनाया जाए जो दिल्ली के लोगों को सुरक्षा दे सके। केजरीवाल ने कहा, अगर केंद्र सरकार दिल्ली को सुरक्षित नहीं बना सकती तो हमें सुरक्षा की जिम्मेदारी सौंप दें। हम आपको दिखाएंगे कि किसी शहर को उसके नागरिकों के लिए कैसे सुरक्षित बनाया जाता है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।